देश मेरा जल रहा है आग लगी है सीने में हुक्मरा सव्यफ्त हैं खून गईब का पीने में तो राम मंदिर या बाबरी का पक्ष नहीं मैं लाई हूं घायल भारत चीख रहा है चीख सुनाने आई हूं परमादर निये सभापती महोदय मंचाशीन निर्नायक मंडल समीती एवो मवस्थित मेरे प्यारे साथियों मैं आरक्षी खुश्बू चोहान केंद्रे रिजर पुलिस बल आज सदन की राय से असहमत होते हुए वक्तावी पक्ष में अपने विचार प्रस्तुत करूँगी महोदय दर्द हद से तब गुजरनी लगता है जब मेरी आखों के सामने ताज, पुलवामा, 36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सनी लाल रंकी सडकों के द्रश्य स सामने आते हैं, उस पर मेरे प्रतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा धिकारों के अनुपानला करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है, महोदय आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत, आज कल फहराने से जादा मैं कफन में दफनाने के क्यूं काम आ रहा हूँ, महोदय थरदय तो उस दिन फट गया जब बुड़ी मा अपने बेटे के चितरों को देख कर बोली कि साहब आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते, मैं आधा शरीर कैसे ले लूँ, महोदय आज इ जवान की विद्वा की वेदना चिक-चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया, मांका सिंदूर गया, नन्यनोनी हालों की लंगोटियां चली गई, छोटी-छोटी बेटियों की चोटियां चली गई, और आप के लिए तो एक आदमी मराहसाहब, मेरे घर की तो रोटि यां ही चली गई, महोद है, किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि इती हास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणाम बदल दिये गए हैं, परन्तु आज मानवादिकारों के कारण हमारे देश के ज राइफल से निकलने वाली गोली को ये तै करना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी, लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्णे लेना पड़ता है, कि चाहे वो किसी निर्दोश को लगे या ना लगे, परन्तु किसी निर्दोश को नहीं प्रियादान में छोड़ देना कोई वीरता नहीं एक आत्म हत्या है क्योंकि मुंकिन नहीं और एक वीर को जंकार दो यह मुंकिन नहीं जो हाथ बांदे सेना के ऐसे मानवाधिकार का पालन संभभ नहीं महोदै आज सत्यनिष्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान इन आतंकवादियों इन पत्थरवाजों से डरता है क्योंकि वो जानता है कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली अगर टारगेट को हिट नहीं भी करेगी तो भी 400 मिटर तक जाएगी और यद हमारे देश के हालाग कुछ ऐसे हो गए हैं कि चिरागों को हवाओ में उचाला जा रहा है हवाओ पर भी रोब डाला जा रहा है अरे हमी तो बुनियाद हैं आंतरिक सुरक्षा की और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है महोदै जब पुलवामा में 44 जवान सहीद अफजल हम सरमिंदा हैं जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं तो सारे मानवादिकार के ग्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा तो मैं भारत की बेटी अपन कर दहार दो और एक तिरंगा जंडा उसका नहिया के सीने में गार दो महोद है अंत में अपनी वानी को विराम की और ले जाते हुए मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की निया प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कस जाता चरकों से शोलों के आगे रामायर पढ़ी नहीं जाती सीमा पर गोलों के आगे धर्ती के घोर कुहां से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल एटम बम ही कर सकता है जैहिंच जैभारत